हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों मैं हूं आर शिवम और स्वागत करता हूं आपको एक नए video में। दोस्तों आज के इस video में जो हम बात करने वाले हैं model paper के बारे में बात करेंगे। वार्षिक जो परीक्षा दोस्तों board exam के द्वारा जारी किया गया है ये model paper जो आपके board exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। arthshastra का model paper है, कक्षा बारह जो आर्ट साइड के स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये model paper आज होने वाला है। तो model paper को दोस्तों आज हम हल करने वाले हैं जो board exam के द्वारा जारी किया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट model paper है जो आपके board exam में पूछे जा रहे हैं। यही सभी प्रश्न पूछे जाएंगे, इंपॉर्टेंट है क्योंकि board exam में ये सब प्रश्न यदि आप याद कर लेते हैं तो आपका दोस्तों 50% तो पक्का है कि आएगा ही आएगा इस model paper से, क्योंकि model paper board exam की जब द्वारा जारी किया गया है, जो बोर्ड परीक्षा करा रहा है तो इंपॉर्टेंट तो रहेगा। तो arthshastra यानी economics का इंपॉर्टेंट ये model paper है। तो पूरा model paper को आज हम इस video में हल करने वाले हैं, तो video को आप लास्ट तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। 2030 बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये model paper है। तो वार्षिक परीक्षा आपको जैसे पता ही होगा, वार्षिक परीक्षा model paper arthshastra, किसका arthshastra कक्षा बारह केवल प्रश्न पत्र जो आपका सौ नंबर का पूर्णांक रहता है उसके लिए निर्धारित रहते हैं। समय आपको पता ही होगा, तीन घंटा पंद्रह मिनट दिया जाता है, पंद्रह मिनट पेपर के लिए, तीन घंटा आपको पेपर को हल करने के लिए। तो चलिए देख लेते हैं दोस्तों, निर्देश हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि निर्देश में वही प्रश्न दिए होते हैं कि सभी प्रश्न करना अनिवार्य होता है, इतने प्रश्न इतने नंबर का होता है, इस प्रश्न से लेकर इस प्रश्न तक आपको लिखना है, कितने वर्ड में लिखना है, कितने शब्दों में लिखना है, तो ये सब निर्देश में दिया होता है, आप पढ़ लीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न का जो आपके एक नंबर का board exam में पूछा जाता है। तो इसी को हम हल करने वाले हैं, सभी को हम हल कर कर आपको बताएंगे, बस आप video को लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए देखते हैं। निम्नलिखित सभी प्रश्नों के उत्तर अपने उत्तर पुस्तिका में लिखना अनिवार्य है। सेम आपका model paper में जो आपको board exam में model paper दिया जाएगा, जिससे आप क्वेश्चनों को देखकर कॉपी में अपना क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे, सेम इसी प्रकार से इसमें भी दिया है। तो देखिए बहुविकल्पीय प्रश्न सबको पता है दोस्तों, एक नंबर का होता है जिसे हम ऑब्जेक्टिव या एमसीक्यू कहते हैं। तो देखिए जो पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा व्यष्टि arthshastra का एक उदाहरण नहीं है? क्या है? व्यष्टि arthshastra का उदाहरण नहीं है। आपके पास दोस्तों चार ऑप्शन है, चारों में से जो आपको लगे कि हाँ राइट आंसर है, यदि आपको पहले से राइट आंसर पता है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि सर इसका आंसर हमें आता है, नहीं तो हम तो बताएंगे क्योंकि model paper हम ही हल करा रहे हैं। तो इनमें से आपका घा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? घा आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अर्थव्यवस्था में समग्र मांग। क्या है? पहला का राइट आंसर घा, अर्थव्यवस्था में समग्र मांग, जो व्यष्टि arthshastra का एक उदाहरण नहीं है। दूसरा जो प्रश्न है बहुविकल्पीय का, यदि वस्तु की मांग में परिवर्तन कीमत के अनुपात में हो तो उस वस्तु की मांग होगी, क्या होगी ये आपको बताना है। इंपॉर्टेंट है तभी ये ऑब्जेक्टिव में और model paper solve करा रहा हूँ क्योंकि board exam में इससे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहे हैं। यदि आप model paper हल कर लेते हैं तो board exam में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आपका एक दोस्तों माइंडसेट हो जाता है कि इस प्रकार से board exam में model paper के थ्रू क्वेश्चनों को पूछा जाता है। तो दूसरे का जो राइट आंसर हो जाएगा कौन हो जाएगा? पहला हो जाएगा, इकाई के बराबर लोचदार, जो यदि वस्तु की मांग में परिवर्तन कीमत के अनुपात हो तो उस वस्तु की जो मांग होगी इकाई के बराबर लोचदार होगी दोस्तों। तीसरा जो प्रश्न है, ऋणात्मक प्रतिफल की अवस्था में, जो दोस्तों याद रखिएगा ये अर्थव्यवस्था सॉरी arthshastra economics का model paper है, तो model paper तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हंड्रेड मार्क्स का है, ये जिसमें सत्तर मार्क्स का पूछा जाता है तो तीस नंबर तो board exam के द्वारा, यानी जो तीस नंबर आपके स्कूल तथा कॉलेज के होंगे तो वो कराता है, लेकिन जो आपका सत्तर नंबर होता है, सत्तर नंबर आपके board exam के द्वारा जब आप पेपर को हल करते हैं तब मिलता है। तो देखिए जो तीसरा प्रश्न है, ऋणात्मक प्रतिफल की अवस्था में, ऋणात्मक प्रतिफल की अवस्था में आपको क्या है आगे लिखना है दोस्तों, ये आपको बताना है। तो आगे जो तीसरा का राइट आंसर हो जाएगा, तीसरा का तीन हो जाएगा, ये देखिए गा नंबर, सीमांत उत्पादक, सीमांत उत्पाद ऋणात्मक होता है। क्या है? ऋणात्मक प्रतिफल के अवस्था में सीमांत उत्पाद उत्पाद ऋणात्मक होता है, ये आपको पता गया। चौथे प्रश्न की ओर दोस्तों बढ़ते हैं, कुल संपत्ति है ये आपको याद रखना है, तीसरा हमने बता दिया है। अब बताते हैं कुल संपत्ति क्या है। तो इनमें आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस प्रकार से पूछ लिया जाएगा, जो बहुविकल्पीय प्रश्न है कि कुल, कुल संपत्ति है किस प्रकार से है। चार ऑप्शन है आपके पास, चार ऑप्शन के थ्रू आपको बताना रहेगा कि इनमें जो कुल संपत्ति है बेसिकली वो कितनी है। तो कुल संपत्ति कितनी है, चौथे का राइट आंसर हो जाएगा तीन दोस्तों, पी एक्स क्यू, यानी एफ में दोस्तों arthshastra का जो model paper, इसमें तो फिफ्टी परसेंट जो मैथ के सवाल आते हैं, क्योंकि ये arthshastra का दोस्तों economics से रिलेटेड है, इंडिया की economics से, तो इसी सभी से रिलेटेड है दोस्तों। तो ये arthshastra का फिफ्टी परसेंट जो मैथ्स का सवाल आता है, तो आपको ये कुल संपत्ति के बारे में याद रखना होगा। पांचवा जो है दोस्तों, उपभोक्ता की आय अधिक होने पर वस्तुओं पर अधिक व्यय करते हैं। क्या करते हैं? व्यय करते हैं। क्या करते हैं? तो इनमें क्या हो जाता है दोस्तों कि उपभोक्ता की आय अधिक होने पर वे वस्तुओं पर अधिक व्यय करते हैं। इनमें से चार ऑप्शन है, ए है आपका सामान्य, बी निम्न स्तरीय, गा उच्च स्तरीय या घा, ये सभी, यानी चार ऑप्शन है ए बी सी डी, इसी प्रकार से पूछ लिया जाएगा। तो उपभोक्ता की जो आय में अधिक होने से क्या करता है दोस्तों, बेसिकली पांचवें का फर्स्ट हो जाएगा, सामान्य वस्तु का अधिक व्यय करते हैं, ये आपको पता हो गया। चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। model paper इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा, model paper का सभी क्वेश्चन आपके board exam में पूछे जाएंगे। एक नंबर का क्वेश्चन है, छोड़ना नहीं है, क्योंकि board exam से रिलेटेड है, महत्वपूर्ण model paper है। तो छठवां जो क्वेश्चन है, जब कुल सम-, संप्राप्ति, जब कुल संप्राप्ति में ह्रास होता है तो सीमांत संप्राप्त होती है, क्या होती है ये आपको बताना है। तो छः चार ऑप्शन है, कमेंट में जरूर हमें इन्फॉर्म कीजिएगा स्टूडेंट कि हमें ये सर क्वेश्चन का आंसर हमें आता है, क्योंकि जब आप इन्फॉर्म करेंगे तभी हमें पता चलेगा कि कितने स्टूडेंट को आता है, कितने को नहीं आता है। उसी अनुसार हम ट्रेंड करेंगे बच्चों को board exam में ninety five percent, ninety percent जो भी अपने मार्क्स वो ने सोचे होंगे कि हमें board exam में इतना लाना है, हम उनको दिला कर रहेंगे। बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ मत भूलिएगा। और जो भी वीडियो आपको नहीं समझ में आता है, वीडियो दोस्तों नहीं मिला, हमें कमेंट कीजिएगा, हम उसमें एक डेडिकेटेड वीडियो आपको बना कर देंगे। तो छः का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दो, ऋणात्मक हो जाता है। सातवां क्वेश्चन है, समिष्ट arthshastra के अध्ययन में सहायक है, क्या है? जो समिष्ट arthshastra है इसके अध्ययन में क्या सहायक है, इसके लिए ये बताना है। तो आपको तो सातवें का चौथा हो जाएगा दोस्तों, ये सभी यानी कल्याण, आर्थिक विकास, आर्थिक तुलना, ये समष्टि arthshastra के अध्ययन में सहायक होती हैं बेसिकली। इसको आंसर यदि गलत है दोस्तों तो आप हमें बताइएगा, नहीं तो हम तो जानते ही हैं ये सभी है कल्याण, आर्थिक विकास, आर्थिक तुलना, ये सभी इंपॉर्टेंट है समष्टि arthshastra के अध्ययन के सहायक होने में। आठवां क्वेश्चन है, सकल निवेश बराबर, सकल निवेश बराबर क्या है? चार ऑप्शन है, ए शुद्ध निवेश माइनस मूल्यह्रास, शुद्ध ह्रास गुरु मूल्यह्रास, शुद्ध निवेश प्लस मूल्यह्रास या शुद्ध निवेश प्लस मूल्यह्रास। तो इनमें से आपका क्या हो जाएगा? चार ऑप्शन है। सकल निवेश बराबर क्या होता है बेसिकली बता दीजिए दोस्तों। जी हाँ, शुद्ध निवेश बराबर मूल्यह्रास, गा आपका राइट आंसर हो जाएगा। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, एक देश में केंद्रीय बैंक कितना होता है दोस्तों? एक देश में केंद्रीय बैंक कितना होता है ये आपको बताना है। जो इसमें बताया जाता है कि पूरे देश में दोस्तों जो विश्व है तो उसमें इस प्रकार से क्वेश्चन हो गया, पूछा गया कि एक देश में केंद्रीय बैंक कितना होता है। तो जैसे पता होगा दोस्तों, इंडि-, जो हमारे इंडिया में है केंद्रीय बैंक एक ही है। कौन है? भारतीय रिजर्व बैंक। कौन? भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, जो कि एक केंद्रीय बैंक है और वही के पूरे के जो बैंक है दोस्तों उसी को संभालती है केंद्रीय बैंक हमारी। तो हमारे जो इंडिया में दोस्तों तो एक हो जाएगा इसका राइट आंसर। दसवां है दोस्तों, अंतिम वस्तुओं के निर्यात या निर्गत नियोजित मूल्य को कहते हैं, क्या कहते हैं? दसवें का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पहला आपका प्रत्याशित, प्रत्याशित माप हो जाएगा। ये आपको हो गया पता दोस्तों। दस नंबर का ये बहुविकल्पीय प्रश्न पूछा जाता है। अब हम बात कर लेते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो आपके तीन नंबर का होता है board exam में। कितने नंबर का? तीन नंबर का होता है। बजट रेखा क्या है ये आपको बताना है बेसिकली, इसका आंसर आपको देना है तीन नंबर का। तो इसमें पता ही होगा दोस्तों जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न है जिनका शब्दों आपको, जिनका उत्तर प्रत्येक लगभग आपको पच्चीस शब्दों में लिखना होगा इसका अति लघु उत्तरीय प्रश्न का। तो पच्चीस शब्दों में आपको लिखना कंपलसरी है, इसका उत्तर मिनिमम आप लिख सकते हैं दोस्तों पच्चीस शब्दों, क्योंकि तीन नंबर मिलना है तो आपको लिखना तो पड़ेगा। क्योंकि बजट रेखा क्या है, बजट रेखा। बारहवां क्वेश्चन है, मांग की कीमत लोच ज्ञात करने के अनुपातिक विधि का सूत्र लिखे। दोस्तों यदि आप कहेंगे अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन पर ये जो model paper में है इसका क्वेश्चन विथ आंसर लाने के लिए तो हम इसका लाएंगे। बस आप दोस्तों इस वीडियो पर पाँच सौ लाइक पहुंचा दीजिए, हम इसका एक डेडिकेटेड वीडियो आपको बना कर देंगे। तो अति लघु उत्तरीय प्रश्न क्या है ये आपको बताना है बेसिकली। तो बजट रेखा क्या है पहला ये होगा। बारहवां होगा मांग की कीमत लोच ज्ञात करने के अनुपातिक विधि का सूत्र लिखिए। तेरह है समष्टि arthshastra की सीमाएं बताइए, जो समष्टि arthshastra है इसका आपको सीमाएं बताना है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, राजस्व व्यय के किन्हीं दो तीन मंदों के नाम लिखिए। जो राजस्व व्यय है किन्हीं तीन मंदों के आपको नाम लिखना है। पंद्रह है अल्पकाल एवं दीर्घकाल में भेद कीजिए। क्या करना है? अल्पकाल एवं दीर्घकाल में भेद कीजिए आपको। सोलह नंबर है पैमाने के प्रतिफल का अर्थ लिखिए। क्या करना है? पैमाने के जो प्रतिफल है इसका अर्थ आपको लिखना है। सत्रह है सार्वजनिक वस्तु किसे कहते हैं? जो सार्वजनिक वस्तु है ये बेसिकली किसे कहते हैं ये आपको बताना है। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है औसत संप्राप्ति वक्र किसे कहते हैं ये आपको बताना है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, तीन तीन नंबर का होता है। तो बेसिकली कितने नंबर का पूछा जाता है? ये आठ क्वेश्चन पूछा जाता है, तीन तीन नंबर का होता है दोस्तों।
तो आठ क्वेश्चन पूछा है, क्योंकि आठ क्वेश्चन दोस्तों आपके board exam में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है ये अति लघु उत्तरीय प्रश्न। अब हम बात कर लेते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न के बारे में। जो arthshastra का ये लघु उत्तरीय प्रश्न है ये छः नंबर का है। कितने नंबर का? छः नंबर का प्रश्न है। तो देखिए उन्नीस नंबर जो प्रश्न है, व्यष्टि arthshastra तथा समष्टि arthshastra में अंतर आपको स्पष्ट करना है। और जो दोस्तों बेसिकली जो ये अर्थ उसमें जो लघु उत्तरीय प्रश्न जो होते हैं ये आपको डेढ़ सौ शब्दों में इसका आंसर देना होगा, क्योंकि छः नंबर का है तो डेढ़ सौ शब्दों में आपको देना कंपलसरी है, याद रखिएगा। क्योंकि जितना बड़ा आपका वो रहेगा अमाउंट, मेरे कहने का मतलब है जितना बड़ा आपका पैसा रहेगा, जितना दाम लगेगा, उतनी ही चीज़ अच्छी मिलेगी। उस प्रकार से इसमें भी है, जितना आपका क्वेश्चन जितना महंगा रहेगा, यानी क्वेश्चन का जो आपका नंबर महंगा रहेगा, उसी प्रकार से आपको इसका आंसर भी देना रहेगा। तो देखिए लघु उत्तरीय जो प्रश्न है उन्नीस नंबर, व्यष्टि arthshastra तथा समष्टि arthshastra के अंतर कीजिए। बीसवा है लाभ अधिकतमीकरण, अधिकतमीकरण का परिभाषित कीजिए, इसके होने के आवश्यक शर्तों को बताइए। छह नंबर का। इक्कीस है एक पूर्ण प्रतिस-, प्रतिस्पर्धी बाजार को विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। बाईस है जब मांग वक्र लोचदार हो तो सीमांत संप्राप्ति का मूल्य क्या होगा, सीमांत संप्राप्ति का मूल्य क्या होगा, ये बताना है। तीस नंबर है उन्नीस सौ उनतीस को महामंदी का वर्णन कीजिए। उसके बाद में बीस नंबर क्वेश्चन है राष्ट्रीय आय के चक्रीय प्रवाह के तीन चरणों में से प्रत्येक का उसमें मापन करने के लिए किस प्रकार से आंकड़ों का आवश्यकता पड़ती है, ये आपको बताना है। छः नंबर का है तो बताना तो पड़ेगा दोस्तों। अब हम बात कर लेते हैं विस्तृत उत्तरीय प्रश्न की, जो आपके board exam में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये विस्तृत उत्तरीय प्रश्न आपके board exam में दस नंबर का, कितने नंबर का, दस नंबर का पूछा जाता है, दस नंबर का। और जिनमें जो आपको राइट आंसर का देना होगा 250 वर्ड से मिनिमम आपको मैक्सिमम जो आपका है 250 वर्ड, यानी ढाई सौ शब्दों में आपका इसका आंसर देना होगा। दस नंबर का है बिगेस्ट क्वेश्चन, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न जिसको हम लॉन्ग क्वेश्चन के रूप में जानते हैं। पच्चीस नंबर जो क्वेश्चन है, मांग की लोच से क्या आप समझते हैं, जो मांग की लोच है आप क्या समझते हैं इसको बताइए। इसके विभिन्न श्रेणियों के सचिव वर्णन कीजिए, दस नंबर का है। यदि आप कहेंगे दोस्तों इसी सभी पर model paper का क्वेश्चन विथ आंसर बनाने के लिए, यानी हमने क्वेश्चन तो दिखा दिया, बस इसका आंसर आपको लाना है, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि शेयर करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और अपने दोस्तों के साथ आप हेल्प करेंगे। तो अथवा प्रकार से अथवा लग गया दोस्तों, चाहे आप ये कीजिए चाहे आप ये। समय व्यवहार, श्रम व्यवहार के लिए मुद्रा मांग क्या है, किसी निर्धारित समयावधि के समय व्यवहार मूल्य में ये किस प्रकार से संबंधित है। यह छब्बीस नंबर क्वेश्चन है। तीन क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। समष्टि arthshastra, सॉरी, पूर्ण प्रतिस्पर्धी की विशेषताएं बताइए। पूर्ण स्पर्धी में एक फर्म कीमत स्वीकार क्यों होती है, ये आपको बताना है। अथवा लगे कि समष्टि arthshastra के अंतर्गत क्षेत्र का वर्णन कीजिए। सत्ताईस नंबर जो क्वेश्चन है, आखिरी क्वेश्चन है, मांग तथा पूर्ति को वक्रों में शिफ्ट होने की प्रक्रिया में संतुलन, संतुलन कीमत तथा मात्रा पर पड़ने वाले प्रभाव का समझाइए, ये आपको हो गया। अथवा लगा, लगा है केंद्रीकृत योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था तथा बाजार अर्थव्यवस्था के भेद को स्पष्ट कीजिए। तो ये सभी क्वेश्चन दोस्तों विस्तृत उत्तरीय और ये arthshastra का model paper था। तो हमने arthshastra का model paper बहुविकल्पीय प्रश्न हल कर दिया है और अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय प्रश्न बाकी तो आप कमेंट करेंगे तो हम इस पर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे। तो आई होप ये पूरा वीडियो आपको पसंद आया दोस्तों। न्यू model paper है, board exam से रिलेटेड है, इसको हल करने की कोशिश आप जरूर कीजिएगा। तो मिलता है नेक्स्ट video में दोस्तों नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।